आज मैं बना रही हूँ badamshake. पहले मैंने बादाम को एक घंटा पहले पानी में भिगो दिया था। अब मैं उनके छिलके उतार रही हूँ। यहाँ पर मैंने छिलके निकाल लिए हैं और थोड़े से काजू भी रखे हैं। मिक्सी के जार में मैंने मखाने रखे हुए हैं, मखानों को पीस लूँगी। इसके बाद मैंने जो बादाम छील कर रखे हुए थे वो बादाम भी इसमें डाल लूँगी और मैंने थोड़े से जो काजू भी रखे हुए थे, काजू भी इसमें डालूँगी। काजू डालने के बाद इसमें थोड़ा सा मैं तीन कप बना, तीन गिलास बना रही हूँ तो इस हिसाब से मैं तीन चम्मच इसमें चीनी भी डालूँगी। चीनी पड़ जाएगी, इसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी। पानी ज़्यादा नहीं डालूँगी, थोड़ा सा ही डालूँगी। इतना पानी मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद मैं इसको पीस लूँगी। जब ये हमारा पिस जाएगा और इधर मेरा कढ़ाई में दूध भी गर्म हो रहा है। इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी पाउडर भी इसमें डाला हुआ है, जो कि हमारा इसमें कलर अच्छा आ जाए इस वजह से। ज़्यादा हल्दी नहीं डाली है, बिल्कुल थोड़ी सी ही हल्दी डाली है, क्योंकि इसका हल्का सा कलर चेंज करना है इस वजह से। जब ये हमारा दूध यहाँ पर गाढ़ा हो रहा है, जब हमारा दूध गाढ़ा हो जाएगा और मैंने यहाँ पर बादाम भी थोड़े लिए हुए हैं, उनकी मैं कटिंग करूँगी। इस तरह से मैं उनको काट लूँगी, क्योंकि ये ऊपर से जब मैं डालूँगी तो देखने में भी अच्छे लगेंगे इस वजह से मैंने इनकी कटिंग कर ली है। और यहाँ पर मेरा दूध भी गाढ़ा हो गया है। अब मैंने जो बादाम पीसे हुए थे वो भी इसमें डाल दूँगी। और गैस यहाँ पर मुझे बिल्कुल मैं लो फ्लेम पे ही कर लूँगी, इसके बाद डालूँगी, नहीं तो फिर इसमें गांठें पड़ जाती हैं। इसको चलाती रहूँगी और इसमें मैंने थोड़े से इलायची दाने भी डाले हुए हैं। इलायची को मैंने पीस लिया था, तब दाने उनके डाले हुए हैं। अब देखो यहाँ पर दूध भी हमारा गाढ़ा हो गया है। थोड़ा सा दो मिनट और इसको पकाऊँगी, ज़्यादा नहीं पकाऊँगी। फिर मैंने इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था। अब मैंने इसको गिलास में कर लिया और उसके ऊपर मैंने जो बादाम काटे हुए थे, बादाम डाल दिए हैं और इसके बाद मैंने उसमें काजू भी डाले हैं और मैंने इसमें टूटी फ्रूटी भी इसके ऊपर डाली हुई है, जो कि हमारे देखने में भी अच्छे लगेंगे और स्वाद में भी बढ़िया लगेंगे। इस वजह से मैंने इसमें टूटी फ्रूटी भी डाली हुई है। अब यहाँ पर ये देखो हमारा बन के तैयार हो गया और देखना ये कितना अच्छा हो रहा, गाढ़ा गाढ़ा भी हमारा खूब हो गया इस वजह से। देखो ये कितना अच्छा बन गया है और यहाँ पर बन के तैयार हो गया badamshake.